हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे और अपना ध्यान अच्छे से रख रहे होंगे। और आज है हमारे पास गाइस Hyundai i10 और इसमें CNG install हुआ है और कितना इसमें खर्चा आया है, क्या आया है, सारा डिटेल में बात करने वाले हैं। और इस गाड़ी का ऑनर आज हमारे साथ है और मैं अभी उनको बुलाना चाहता हूँ। तो आइए प्रेम भाई, स्वागत है आप सबका हमारे चैनल पे।
क्या हेलो हेलो, चलिए धन्यवाद आपका चैनल रिव्यू इसका है, कहिए क्या पूछना चाहते हैं इसके बारे में।
जी जी, और जी जी बिल्कुल, बहुत सारे हमारे पास क्वेश्चन है, जैसे ऑडियंस का भी बहुत सारा डाउट होता है। तो सबसे पहला मेरा क्वेश्चन है आपसे कि कब का मॉडल है ये गाड़ी आपका?
ये हमारी मॉडल है 2016 का,
2016 का। तो आपने कब इंस्टॉल करवाई इसमें CNG?
इसको हमको इंस्टॉल करवाए 6 महीना हो चुका है और परफॉर्मेंस इसका बहुत ज़बरदस्त है, कहीं कोई दिक्कत नहीं होता है।
6 महीना। अच्छा, नहीं, बहुत लोग का जैसे क्वेश्चन होता है कि जो हम पेट्रोल होता है उसमें आफ्टर मार्केटिंग CNG install करवाते हैं तो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम होता है। जैसे कि सबसे डाउट वाला क्वेश्चन होता है कि ज़्यादा गर्मी होता है तो CNG blast कर जाता है, टैंक फट जाता है, इस पर आपका क्या कहना है?
नहीं नहीं, ये बिल्कुल गलत बात है, ऐसा कुछ भी नहीं होता है।
अच्छा
6 महीना से मैं चला रहा हूँ, लॉन्ग ड्राइव पे भी जाता हूँ इसको लेकर के, और सबसे रिजनेबल प्राइस में हमारा जो पेट्रोल का जो खर्चा लगता था इस गाड़ी पे, लोग सोचते हैं कि बहुत पुरानी गाड़ी हो गई है तो इसमें इंस्टॉल करवाएंगे तो प्रॉब्लम क्रिएट होगा, ऐसा कुछ भी नहीं।
जी,
10 साल पुराना भी गाड़ी अगर आपके पास है तो आप उसमें CNG install करवा सकते हैं। और ये हमारी जो गाड़ी है i10 2016 model है, जैसा कि मैंने आपको बताया, तो इसमें किसी प्रकार का कोई प्रॉब्लम नहीं है।
अच्छा, तो एक मैं क्वेश्चन आपसे पूछना चाहता हूँ, जब पेट्रोल पे ये चलाते थे क्या माइलेज देता था ये गाड़ी
पेट्रोल पे हमारी ये गाड़ी माइलेज देती थी, सिटी में आपको 12-13 का माइलेज देता था, हाईवे पे जाते 15-16 जाते जाते इसका जो हालत ख़राब हो जाता था।
लास्ट? और अब जब CNG install करवा लिए तो
ये सिटी में 25 और हाईवे पे 30 दे देती है, 30।
हाईवे पे 30 और सिटी में 25।
ये मोटरसाइकिल लेके चलने का जरूरत नहीं, इसको लेके चल रहे हैं हम लोग दोस्तों, तो बिल्कुल निश्चिंत इसी से को लेके चलते हैं, बाइक लेके चलने का जरूरत नहीं है हम लोग को।
जी, तो जैसे हम लोग प्रेम भाई हमारे जान पहचान के, जैसे ये भी यूट्यूबर हैं, इनका चैनल है, क्या आपका नाम है चैनल का?
चैनल का नाम हुआ मेरा Prem Raj Vlogs.
जी, ये ब्लॉगिंग करते हैं और हम दोनों साथ में ही जाते हैं और बाइक के मतलब कि दाम में हम लोग कार से घूमते हैं। तो जाहिर सी बात है, जैसे प्रेम भाई ने बोला कि 30 माइलेज देता है और नॉर्मल जो आप बाइक से भी जाओगे तो वही करीब 30-35 आपको माइलेज मिलने वाला है। और इसमें गर्मी ठंडा बरसात कुछ भी हो, आराम से हम लोग इसमें सारा कुछ करते हैं, अपना काम हम सारा कुछ हो जाता है। और कितना खर्च है आपका इंस्टॉल कराने में CNG?
Total खर्चा इसमें आपको अगर आप विदाउट कागज़ विदाउट पेपर अगर बनवाते हैं तो 25,000 रुपये लगता है, लेकिन मैंने इसको पेपर विथ पेपर के साथ बनवाया है तो 40,000 रुपये में टोटल खर्च पड़े हैं।
अच्छा
जब RC पे आपका पेपर जो है ये आ जाएगा इंस्टॉलेशन का कि आपने इसमें CNG डलवाया है, तो उसको 40,000 रुपये देना पड़ता है, RTO का खर्चा है।
अच्छा, ओ
और ऐसे अगर आप बाई पेपर बनवाते, बिना पेपर के बनवाते हैं तो उसमें आपको 25,000 रुपये केवल टंकी का देना होगा, सेकेंड हैंड टंकी लगता है, वो भी व्यवस्था है पटना में, तो वो भी हो जाता है पटना में।
अच्छा अच्छा, आप कहाँ पे इंस्टॉल करवाए थे? पटना में। अच्छा, एक मतलब लीगल टाइप करवा सकते हैं, एक इलीगल टाइप, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। एक पेपर वाइज सारा अपना।
ज़्यादातर लोग जो है सौरभ भाई इसमें लीगल नहीं चलता है, इलीगली चलता है, लोग पैसे बचाने के चक्कर में।
अच्छा अच्छा अच्छा, हाँ हाँ उतना तो है,
लेकिन हमारा एक अपना अपना पर्पस है, सिक्योरिटी है कि भाई हम अपना जो है ओरिजिनल जेन्युइन काम जो भी करते हैं वो करते हैं, हमेशा जो रनिंग में है।
क्योंकि गाड़ी को डेली रन करना ही है। जी जी, डेली बिल्कुल गाड़ी चलता है तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। और क्या क्या जैसे फिटिंग हुआ है सारा कुछ इस वीडियो में आप सबको दिखाएंगे, कहाँ कहाँ इंस्टॉल हुआ है, इंजन में क्या क्या इंस्टॉल हुआ है। और प्रेम भाई हमारे साथ कंटिन्यू बने रहेंगे। और एक बात पूछना चाहते हैं, जो भी हाईवे पे जो जैसे होता है कि बहुत लोग बोलते हैं कि CNG install करवा लिए तो जो स्पीड होता है, जैसे कि हम ओवरटेक करते हैं तो वहाँ पे प्रॉब्लम होता है कि स्पीड मतलब कि ओवरटेक करने में प्रॉब्लम होता है, उस पर आपका क्या कहना है?
देखिए जैसा है गाड़ी जो है ये हमारी 4 सिलेंडर गाड़ी है।
जी
ऑल्टो अगर आप लेते हैं तो उसका 3 सिलेंडर गाड़ी होता है, तो 3 सिलेंडर में जो है थोड़ा सा पिकअप का अंतर पड़ता है।
जी,
लेकिन इस गाड़ी में i10 में जो भी इंस्टॉल करवाना चाहिए बेझिझक करवाइए, मतलब 1% भी इसका जो है फ़र्क नहीं पड़ता है, पता ही नहीं चलेगा आपको कि आप मतलब Petrol है कि CNG चला रहे हैं, कब ट्रिप कर जाएगा आपको ये भी नहीं पता चलता है।
कोई दिक्कत नहीं है, पेट्रोल है या CNG। तो बिल्कुल आपको CNG आप प्रेम भाई इंस्टॉल करवाएं, लेकिन पेट्रोल का मज़ा ले रहे हैं। जैसे पिकअप वगैरह स्पीड वगैरह सारा कुछ वही पेट्रोल वाला मिलने वाला है, बशर्ते इसमें माइलेज आपका बढ़ जाता है और पैसा सेव हो जाता है, है कि नहीं?
बहुत बहुत पैसा बहुत सेव हो जाता है। 40,000 रुपया लगा है, लेकिन हमको लगता है कि 6 महीना होते होते इतना मेरा रनिंग है गाड़ी का कि 6 महीना होते होते मैं पैसा इसका पूरा निकाल लूँ।
जो CNG tank है वो कितना केजी का है?
टोटल टैंक इसका है 14 लीटर का, लेकिन उसमें CNG आता है 8 लीटर, कैपेसिटी उसका जो है 8 लीटर उसमें आता है।
14 लीटर का है। तो अगर तो आप एक बार टैंक फुल करवाते हैं तो कितना लगभग किलोमीटर चला जाता है गाड़ी?
उसी से आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं जो मैं बताने वाला हूँ।
जी
मैं जब इसका टंकी फुल करवाता हूँ 8 लीटर का, तो हमारी गाड़ी जो है 200-250 किलोमीटर के आसपास चलती है।
अच्छा,
एवरेज 200-250 किलोमीटर आराम से चल के आ जाती है 8 लीटर में।
8 लीटर में। अच्छा, मान लीजिए हमारे यहाँ से जैसे बनारस जाना हुआ।
बनारस अप डाउन हमारी गाड़ी 1400 रुपये में आ जाती है और चली जाती है। 200 किलोमीटर पड़ता है हमारे पास से, दो दोनी का 400 किलोमीटर हुआ।
जी जी,
आरा से हम लोग हैं तो आरा से मेरी गाड़ी जो जाती है तो 400 किलोमीटर चलती है, 1500-1400 के CNG में आ जाती है।
आ से जी, मतलब कि 1500 में बनारस, यहाँ से बनारस जाके आराम से घूम उम के गाड़ी 1500 में आ जाता है।
1500 ज़्यादा ही बता दिए, 1300-1400 में भी अगर आप आ सकते हैं। हम लोग का थोड़ा सा ज़्यादा यूज हो जाता है because कहीं बंद ही नहीं करते हैं, जब चलते हैं तो चल ही रहा है गाड़ी।
जी जी। और हम हाँ, और एक क्वेश्चन है आपसे कि अगर हम हाईवे पर ड्राइव कर रहे हैं, सिटी में ड्राइव कर रहे हैं, तो ऐसे ही अगर हम गाड़ी का चलाते हैं तो फिर उसका माइलेज परफॉर्मेंस क्या रहता है?
सेम ही होता होगा, 1-2 किलोमीटर का अंतर पड़ता है।
सारा सेम, 1-2 किलोमीटर का अंतर।
6 महीना पहले मैंने लगाया है तो इसका तो मैं अभी नहीं बता पाऊँगा व्यूअर्स।
जी,
इसको मैं गर्मी जब अब आने वाला है, गर्मी ठंडा में इंस्टॉल करवाया तो इसका ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन मुझे जहाँ तक पता है कि पेट्रोल पे भी 1-2 किलोमीटर का अंतर आता है, तो CNG पे भी 1-2 किलोमीटर से ज़्यादा का फ़र्क नहीं पड़ने वाला है।
अभी तो ठंडा में इंस्टॉल करवाए थे। जी जी जी। और अभी मैं आप सबको इसका दिखाते हैं कि कहाँ कहाँ कैसे फिट हुआ है, और टैंक पीछे भी आप सबको दिखाएंगे। तो पहले इंजन आप सबको दिखाते हैं।
लाइए मैं दोस्तों, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ।
जी जी,
यहाँ पे देखिए CNG जो हमारा इंस्टॉल हुआ है, यहाँ पे देखिए थोड़ा सा कैमरा करीब में लेके आइएगा।
कैमरा थोड़ा
ये देखिए यहाँ पे जो आप देख रहे हैं ये सब प्लग है। जैसे कि पेट्रोल में आप यहाँ पे प्लग देखते हैं, 4 प्लग यहाँ पे लगा हुआ है, यहाँ पे इसका लग जाता है। इंस्टॉलेशन के टाइम में पूरा ऊपर का खुलता है, इसमें कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होता है। आप आराम से खुलवाइए लगवाइए, है ना। और एक बैच यहाँ पे हम लोग को दे दिया जाता है जब लगता है CNG उस टाइम में कि आप जो है ग्रीन इन्वायरमेंट को जो है आप इफेक्ट नहीं पहुंचा रहे हैं इस माध्यम से, तो इसको आप लगा करके बेझिझक चलाइए।
जी, अच्छा अच्छा,
और यहाँ पे देखिए इसका नोब दिया हुआ है जहाँ से आप डाल सकते हैं CNG, ये से डाल सकते हैं।
यहाँ से CNG मतलब ले सकते हैं जी
टंकी इसका डिक्की में है, थोड़ा सा बूट स्पेस कम हो जाता है लेकिन ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, एडजस्ट हो जाता है।
जी जी
वैसे भी इसका नया बूट स्पेस को ज़्यादा होता नहीं है तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है।
जी जी। वो तो CNG install होने के बाद तो बूट स्पेस जाहिर सी बात है कम हो ही जाएगा। तो मैं
और एक बात और, इसको अगर आप इंस्टॉल करवाते हैं तो सर्विसिंग जो है इसका टाइम से करवाना बहुत ज़रूरी होता है CNG के बाद।
अच्छा CNG के बाद
थोड़ा सा पेट्रोल पे कॉम्प्रोमाइज़ कर लेते हैं लेकिन इसमें जो है आपको दिखवा ज़रूरी है। आइए मैं आपको डिक्की भी दिखा देता हूँ।
हाँ बूट स्पेस दिखाते हैं क्या मतलब कि बूट का स्पेस है और कैसा टैंक लगा हुआ है, तो सारा कुछ आप सबको दिखाने वाले हैं। देखिए
थोड़ा सा गंदगी है because हम लोग को हमेशा साफ।
जी जी, वो सब माइंड नहीं करना है, गंदगी नहीं देखना है, बस टैंक वगैरह देखना है जी। ऐसा आपको टैंक मिलने वाला है देखिए, और क्वालिटी वगैरह मतलब कि कहना नहीं है, तो जाहिर सी बात है CNG install हुआ है तो क्वालिटी आपको बिल्ड मिलने वाला है, इसमें कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। और बूट्स पे देखिए थोड़ा बहुत आपको स्पेस मिल जाता है, यहाँ पे भाई टायर वगैरह रखे हैं, स्टेपनी वगैरह रखे हैं, तो इस वजह से, लेकिन अब थोड़ा बहुत लगेज वगैरह आराम से रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है आपको। तो ऐसा आपको बूट मिलने वाला है। तो कुछ ऐसा था हमारा i10 CNG का रिव्यू, और ऑनर ने जैसा कि बताया सारा कुछ, क्योंकि ये डेली प्रैक्टिकली इस गाड़ी को रन कर रहे हैं, चला रहे हैं, तो जाहिर सी बात है कि इनको एक्सपीरियंस होगा कैसे क्या परफॉर्मेंस है, कितना पैसा लगा, सारा इस वीडियो में आपका जो भी कन्फ्यूजन था वो सारा क्लियर कर दिए।
बहुत बढ़िया है।
Thank you प्रेम भाई।
चलिए बहुत बहुत धन्यवाद।
जी जी
और जो भी है चैनल पे, इनके चैनल को सपोर्ट करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए दबा करके। जिनको भी लेना होगा अपना CNG install करवाना होगा वो करवाएंगे इस वीडियो के माध्यम से।
जी जी,
तो हमेशा पर आते रहता है। और बेल आइकन जो है दबा दीजिए कि नोटिफिकेशन भाई का जो
और जी ऑल पे प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे लेटेस्ट आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। और प्रेम भाई का भी चैनल है, क्या नाम है आपका?
Prem Raj ब्लॉग चैनल का नाम हुआ मेरे,
जी, जाइए ज़रूर विजिट करिए, और इनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में जी जी <laughs> और इनका लिंक, इनका चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, आप वहाँ से जाकर चेकआउट कर सकते हैं।
वहाँ पे एक से एक वीडियो आपको मज़ेदार से मज़ेदार वीडियो देखने को मिलेगा, जाइए देखिए, मज़ा आ जाएगा।
Thank you प्रेम भाई।
चलिए धन्यवाद।
तो जैसा आप लोगों ने देखा गाइस, तो सारा डिटेल हम लोग बात किए। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, और चैनल पर नए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपका कोई भी डाउट है, कन्फ्यूजन है तो कमेंट करके ज़रूर बताइए, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। आपका जो भी कमेंट वगैरह करिएगा सारा रिप्लाई आपको दिया जाएगा। और बने रहिए हमारे साथ। और फिर से मैं एक बार बोल रहा हूँ, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और मिलते हैं किसी नेक्स्ट व्हीकल रिव्यू में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।